आपको भी डिस्क्रिप्शन में लिंक देदूंगा जो लोग फंडामेंटर्स देखना चाहें या वो सरूर देख सकते हैं इस वेबसाइट पे तो हम कुछ स्टॉक्स लेंगे जैसे IRCTC, Bajaj Finance और HDFC, AMC साथ ही साथ जैसा कि आप सबको पता है कि आज भयानक फिर से गिरावट रही पूरे मार्केट में और कह सकते हैं कि अफकोस इट वाज ब्लैक फ्राइडे एक काफी गिरावट है पूरे भारती बाजार में तो ऐसी स्थिति में हमें कुछ स्टॉक्स पे न यस बैंक के बारे में कि उसमें जो स्थिति है थोड़ा सा डामडोल है और आज कि स्थिति आपको पताईए कि क्या हुआ उसमें खैर हम यस बैंक की बात ना करते हुए कुछ IRCTC के बारे में बात कर लें IRCTC का जो मेरे लास्ट वीडियो था उसमें भी एक लेक किया गया था मेरे द्वारा की जो है बहुत एक तरफा जब भाग जाता है तो वो ट्रेंड जो भागने लगती है इस प्लेटफर्म पर दोड़ने लगती तो छोड़ देना चाहिए पकड़ना रिस्की होता है पूर इससे कितनी ज्यादा इंडस्ट्री प्रभावित होने वाली है ट्रेवल जैसे कि airlines, hotels, tourism, spots जितने भी है परेटन या परेटन के स्थल से दुनिया भर में यह सारा वेवसाय पे प्रभाव पढ़ने माला है और इस वज़े से मुझे लगता है कि जो अगले quarter के नतीजे आएं उस दवरान भी और मुझे लगता है कि वर्तमान इस्थिती भी थोड़ा सा और फार्मा भी बहुत जबर्दस प्रभाव पढ़ेगा तो इस प्रकार से बहुत जबर्दस प्रभाव पढ़ने वाला पूरे वेवसायो में चाइना दुनिया का सब सब बड़ा लीडर था supplier, exp supporter और सारे देशों ने जो है थोड़ा avoid कर रहे हैं इस बीमारी की वज़े से क्योंकि पहले अपने आपको सुरक्षित रखें बाद में तो trading चीजें हैं तो ऐसे मैं अब Indian IRCTC जो है stock circuit पर circuit मतलब लोग लगातार बेच रहें मैंने देखा इसमें भयानक विक्वाली देखी गई और मुझे लगता है कि आने वाले समय में और भी इसमें देखने को मिल सकता है इसलिए फिलाल जो लोग इसमें खरीदने की सोच रहे हों थोड़ा सा avoid करें market अभी किस level तक जा सकता है और मैंने देख वीडियो भी बनाया था कि ऐसे disaster management के लिए आपके पास एक fund होना च वही आपको सुरक्षित रख सकती है बाकी तो मेरी सारी सिंपाइथी है आप सब लोगों के साथ और सिर्फ आपका ही नहीं आपका portfolio नहीं loss में दिख रहा होगा overall सभी का चाहिए बड़े fund houses हो चाहिए जो भी दिगज निवेशक हो सब को जो है नुकसान जेलना पड़ादा है क्योंकि जब पूरे market में की लगातार गिरावटर इतना इपसान होगा आज जो IRCT से के price है 1369 रुपए के भाव पे यानि दो बजे के सिती यहां पर इस टिकर टाइप के जो प्रोफेशनल्स हैं एक्सपर्ट से उनके कहना है के आलेस्ट है अव सजेस्टेट देट इन्वेश्टर्स केन बाइडिक स्टॉक तो ठीक है इनका एक अपना सिस्टम में इनका प्रारूप है वो तरीका कहने का लेकिन मेरे विचार से थोड़ा सा अभी अवाइड करना चाहिए बिकोस रेट फ्लैक्स आर हियर फांड हाइली डिफॉल्ट प्रोबेबल्टी है ना तो इस प्रकार से थोड़ा सा अभी इस प्राइस पे ना ले और भी गिरावट चल रही है लगातार अभी चिंता वाली विशा है कि SBI कार्ड के क्या हस्ति होगी है ना ओर सास्टाइब तो हुआ है बट अगर ऐसे गिरावट रही तो लोग उस दिन भी बहुत भ्यानाग वेच सकते हैं ऐसा अनुमान लगा जा सकता है अगर कोरोना के बीमारी जो है संभली नहीं तो एनिवेज दूसरा स्टॉप की बात करते हैं HDFC Asset Management Company जो Mutual Funds हैं पैसा लगाने वाले उनका भी कुछ Exposure Yes Bank में है तो HDFC Asset Management यानि AMC में भी यहाँ पे गिरावट है और मुझे लगता है कि अभी और तथ्य सामने आएंगे कि किन-किन लोगों का जो है पैसा Yes Bank में या Bonds के जरी जो भी Mutual Funds के मादियम से जो भी Hybrid Funds के वाली बात है काफी लगा तो इसमें भी थोड़ा सा नजर बना रहा है देखी बड़े दिग्गचों को अगर आपको गिरावट में मिले तो उनमें स्तिती बनाने से ना चुके लेकिन फिलाल अभी गिरावट चल रही है ठीक है तो HDFC Management का 2960 रुपए का प्राइस पे ट्रे 1203 के प्राइस पे आज भी इसमें 3% के आसपास गिरावट है चल रही है और ये इसमें भी कोई red flags नहीं है entry point यहां पे दिया पर मुझे लगता है कि और भी सस्ता मिल सकता है हाला कि बहुत गिर चुका है क्योंकि सभी गिर रहे हैं लगातार गिरावट ही हो रही लोग तो क क्या करना है पैसे को आपको संभाल के रखना है यही कह सकता हूं तो एक छोटा वीडियो बनाने का मूट था आज Friday था आज मार्केट बंद हो जाए कि फिर मंडे कोई खुलेगी तो ITC में भी जबरदस यहां पर मैं देख रहा हूं कि 182 रुपए आज भी इसमें जो है काफी गिरावट है तो चाहे FMCG हो चाहे जो भी सेक्टर हो सभी प्रभावित हैं इस गिरावट में तो यह तीन स्टॉक के बारे में मैंने जो अपडेट किया तो इसमें यही कह सकत हूं कि नजर बनाए रखें इन दिगजों पर चाहे HDFC बैंक में जो लोग बैंकिंग में पसंद करते हैं पैसे ना लगाना तो HDFC बैंक पर फोकस करें बाकितों इंडेसिन बहुत तूट चुका है अभी उसका पता नहीं भाई जिनका निंपिय और निकल रहा है कितना और क कहाँ पर निकले कितना कहाँ एक्सपोजन निकले तो उसमें थोड़ा सा डर रहता रिस्क रहता है तो यह हैं अच्छी कंपनियों को हमेशा निगाभ बनाए रखें पैसा थोड़ा सा अगर मालीजी अगर आपके पास जो भी इन्वेस्टेड हैं उसके अलावा भी अगर बढ़ा जाया कुछ नहीं पता सब लोग पूरी कंट्री के लोग अलर्ट हो रहे हैं और राजसरकारें अलर्ट हो रही हैं बाहर से आने वाल तो बहुत इंड़स्ट्री प्रभावित होने वाली हैं तो यह कह सकता हूं आप भी सुरक्षित रहिए और धीरे धीरे करिए हर गिरावट में लेकिन हां कुछ कैश बचा कर रखिए गया पूरा मतलगा लिए गया तो हो सकता है कि और भी बड़ी बड़ी कंपणियों के स्टॉक्स आपको कम प्राइस पर मिल जाए और लंबे समय कि अगर आपनी वेश हैं तो उसका लाभाब को जरूर मिलेगा ठीके ।